नमस्कार, BYJU'S Exam Prep IAS Hindi platform पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग 31 मई 2022 के दैनिक क्विज की चर्चा करेंगे, जो कि आपके आगामी संघ लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा के दृष्टिकोण से लाभदायक सिद्ध हो सकता है। तो आइए पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। ग्रामीण विकास के लिए किसान सभा और गुड़ भट्टी जैसी तकनीकों का विकास किसके द्वारा किया गया है? इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा, या नीति आयोग द्वारा, या सी एस I R के द्वारा, या भारतीय विज्ञान संस्थान के द्वारा? तो इसमें उत्तर होगा दोस्तों सी। तो इससे संबंधित आप देख सकते हैं PIB में खबर आई हुई है और यहां पर इसकी हेडलाइन से ही आपको इसका उत्तर मिल जाता है। तो यहां देख सकते हैं कि C S I R technologies Kisan Sabha and गुड़ भट्टी फॉर रूरल डेवलपमेंट, यानी ग्रामीण विकास के लिए सी एस I R की प्रौद्योगिकियां किसान सभा तथा गुड़ भट्टी का प्रसार कर रही हैं। तो दोस्तों C S I R N I S C P R ने कोविड नाइनटीन, ये ध्यान रखेंगे, कोविड नाइनटीन द्वारा उत्पन्न स्थिति के बाद ग्रामीण क्षेत्रों में आजीविका अवसरों को सृजित करने के लिए सी एस I R की प्रौद्योगिकियों के प्रसार के लिए एक प्रमुख पहल की है। और इस संबंध में किसानों के बीच किसान सभा ऐप तथा गुड़ भट्टी प्रौद्योगिकी को प्रसारित करने के लिए 30 मई 2022 को देहरादून के C S I R I I P के लोवराज सभागृह में एक किसान उद्योग वैज्ञानिक बैठक का आयोजन किया गया था। और दोस्तों, इस बैठक के आयोजन का उद्देश्य है कि ग्रामीण क्षेत्रों में आजीविका अवसरों को सृजित करने के लिए C S I R N I S C P R द्वारा विकसित किसान सभा एप्लीकेशन तथा देहरादून के C S I R I I P द्वारा विकसित गुड़ भट्टी प्रौद्योगिकी को प्रसारित करना तथा साथ में किसानों की आजीविका का सृजन करना और उनकी आय को बढ़ाने के व्यवसाय अवसरों को विकसित करना भी था। दोस्तों, C S I R I I P के प्रधान वैज्ञानिक ने कहा कि पारंपरिक गुड़ निर्माण प्रक्रिया का परिणाम क्षेत्र में वायु प्रदूषण के रूप में सामने आता है और उन्होंने इस संबंध में उन्नत प्रौद्योगिकी समाधानों की आवश्यकता जताई। और इसी को ध्यान में रखते हुए C S I R I I P ने उन्नत, सरल और किफायती गुड़ भट्टी प्रौद्योगिकी का विकास किया और जो न केवल प्रदूषकों के उत्सर्जन में कमी लाती है बल्कि ईंधन लागत में 15% की कमी लाते हुए उत्पादन में 25% की वृद्धि करते हुए गुड़ भट्टी की प्रभावशीलता में भी बढ़ोतरी करती है। तो दोस्तों, इससे किसानों को इसका लाभ मिलेगा। अब बढ़ते हैं दूसरे महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही हैं? राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन सीडैक IISc के साथ इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय और विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग की एक संयुक्त पहल है। यह कथन एकदम सत्य है, क्योंकि सुपर कंप्यूटर की स्थापना कंप्यूटेशनल अनुसंधान को सुगम बनाने के लिए राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के चरण दो के तहत की गई है। तो यह कथन सत्य है। दूसरा है, हाल ही में मिशन के तहत एक अत्याधुनिक सुपर कंप्यूटर परम अनंत आईआईटी गांधीनगर द्वारा राष्ट्र को समर्पित किया गया। यह भी कथन एकदम सत्य है। तो दोस्तों, इसको राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत ही राष्ट्र को समर्पित किया गया है। तीसरा कथन है, भारत के पास दुनिया का तीसरा सबसे तेज कंप्यूटर है। यह कथन असत्य हो जाता है। दोस्तों, इसमें आंसर होगा केवल एक और दो। और इससे संबंधित PIB में ही खबर आई हुई है, परम अनंत, यहां पर देख सकते हैं super computer commission at IIT Gandhinagar, यह ध्यान रखेंगे। और super computer establish under phase two of national super computing mission to facilitate computational research, तो यहीं से आपका उत्तर मिल जाता है, इसे ध्यान रखेंगे, इसे जरूर देखेंगे। अब बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की ओर। निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही हैं? चीन प्रशांत द्वीप समूह के मंच के साथ एक सुरक्षा समझौते और मुक्त व्यापार समझौते पर जोर दे रहा है। दोस्तों, यह कथन एकदम सत्य है। यह सोलोमन द्वीप समूह के साथ पहले ही एक ऐसे समझौते पर हस्ताक्षर कर चुका है। यह भी कथन सत्य है। कुछ दिन पहले ही हम लोगों ने इसके बारे में चर्चा की थी, जिस पर अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूके जैसे देशों ने विरोध किया था। तीसरा कथन है, रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण इस क्षेत्र में चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका उसके सहयोगियों के प्रभाव को सीधे चुनौती देने के लिए दक्षिण प्रशांत में अपनी गतिविधियों को तीव्र कर रहा है। तो दोस्तों, यह भी कथन सत्य है। अभी कुछ दिन पहले आप लोगों ने देखा होगा क्वाड की मीटिंग जापान के टोक्यो में हुई थी, जिसमें यह चार देश यानी United State of America, Australia, Bharat और जापान संयुक्त रूप से भाग लिए थे और इस तरह से इंडो पैसिफिक क्षेत्र की सुरक्षा के लिए ढेर सारे मुद्दों पर उन्होंने वार्ता की, समझौते भी किए गए। इस तरह और इस तरह से इंडो पैसिफिक फोरम फ्रेमवर्क की स्थापना भी की गई। तो दोस्तों, यह तीनों कथन सत्य आता है, आंसर डी होगा। इससे संबंधित द हिंदू में खबर आई हुई है, प्रशांत द्वीप के 10 देशों ने चीन के क्षेत्रीय सुरक्षा समझौते को खारिज कर दिया है। ऐसे में चीन के लिए एक बहुत बड़ा झटका है। क्योंकि हाल ही में आपने देखा होगा कि सोलोमन द्वीप के साथ सुरक्षा करार कर अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों को चुनौती बढ़ाने वाले चीन को 10 देशों के साथ करार की उम्मीद थी, लेकिन यह 10 देश मना कर दिए। और दोस्तों, चीनी विदेश मंत्री वांग यी, यहां पर आप इनका पिक्चर देख रहे होंगे, वांग यी ने यह कहा कि सभी देशों के बीच 5 मुद्दों पर सहयोग को लेकर चर्चा हुई है। हालांकि अब भी हमारे बीच कुछ और मुद्दे हैं जिसे अधिक बात करने की जरूरत है। इन 5 मुद्दों पर जिस पर चीन ने बात की हुई है उसमें कोरोना के बाद आर्थिक रिकवरी, कृषि और आपदा को लेकर नए केंद्र आदि शामिल हैं। हालांकि इसमें सुरक्षा का मुद्दा शामिल नहीं था। और इस मीटिंग में समोआ, टोंगा, किरीबाती, ये सब आप देख सकते हैं। यहाँ पर ये टोंगा है, समोआ यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसी तरह से किरीबाती है, पापुआ न्यू गिनिया है और दोस्तों वनुवातु यहाँ पर आप देख सकते हैं वनुवातु है और सोलोमन द्वीप है ही जिससे यह संबंध कायम कर चुका है आदि के नेता इसमें शामिल थे। और वांग यी इन दिनों 7 द्वीपीय देशों की यात्रा पर हैं। ऐसे में इन देशों के साथ करार ना हो पाना चीन के लिए नुकसानदेह हो गया है। तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं प्रशांत महासागर में यह कह सकते हैं कि यह ओशिनिया महाद्वीप इसको कहेंगे, यानी ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड के साथ साथ प्रशांत महासागर में स्थित द्वीपीय देशों के समूह को ओशिनिया कहा जाता है। और इसमें भी माइक्रोनेशिया, मेलानेशिया, पॉलिनेशिया, तो बहुत सारे द्वीप देखिए पॉलिनेशिया के अंदर। इसी तरह से मेलानेशिया, इनको मेलानोडर्मिक कहा जाता है। तो यह सोलोमन द्वीप यह मेलानेशियन कंट्री है, आइलैंड कंट्री। इसी तरह से माइक्रोनेशिया, मार्शल आइलैंड, किरीबाती, ये सब माइक्रोनेशिया के अंतर्गत आते हैं। यह भी ध्यान रखा करिए, कभी-कभी मिलान करने को आ जाता है। दोस्तों अब बढ़ते हैं चौथे प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन से कथन गलत हैं? पहला है राष्ट्रीय एआई पोर्टल इलेक्ट्रॉनिक और आईटी मंत्रालय, राष्ट्रीय ई गवर्नेंस डिवीजन और नैसकॉम की एक संयुक्त पहल है। दोस्तों यह कथन तो सत्य है और यहां पर ढूंढना आपको क्या है, गलत। क्योंकि याद रखिएगा राष्ट्रीय एआई पोर्टल जिसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी कहते हैं, इसकी दूसरी वर्षगांठ 30 मई 2022 को मनाई गई। तो राष्ट्रीय एआई पोर्टल इलेक्ट्रॉनिक और आईटी मंत्रालय राष्ट्रीय ई प्रशासन विभाग और नेस्कॉम की एक संयुक्त पहल है। तो ऐसे में यह सही है, लेकिन हमें गलत ढूंढना है। दूसरा है, यह पोर्टल भविष्य के लिए एआई के लिए मजबूत कार्यबल विकसित करने और आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के लिए एआई का उपयोग करने तथा ज्ञान निर्माण में उत्कृष्टता एवं नेतृत्व को बढ़ावा देने हेतु देश में एक एकीकृत एआई पारिस्थितिकी तंत्र बनाने और उन्हें पोषित करने पर केंद्रित है। तो दोस्तों यही इसका उद्देश्य है, ये भी कथन एकदम सत्य है। तो यानी पहला और दूसरा तो गलत नहीं है। तीसरा, इसे 2014 में लॉन्च किया गया। तो दोस्तों जैसा कि इसका शीर्षक ही है, उसी से ही आप देख सकते हैं राष्ट्रीय एआई पोर्टल, जिसे I N D I A India A I dot G O V dot in, तो यह अपनी दूसरी वर्षगांठ मनाया है। तो यहीं पर गलत हो जाता है। तो 14 में लॉन्च नहीं किया गया, बल्कि इसे 2020 में लॉन्च किया गया। यह ध्यान रखेंगे, 30 मई 2020, जिसकी कल दूसरी वर्षगांठ थी। तो अतः आंसर इसमें क्या होगा, केवल तीन गलत है। और इससे संबंधित PIB में खबर आई हुई है, national AI portal celebrate its second anniversary, और इस पर एक बुकलेट भी जारी की गई है, एआई फॉर एवरीवन, यानी सभी के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी। तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं, यह दूसरी वर्षगांठ, यह पहला पॉइंट आपने देखा ही, दूसरा भी इसी से लिया गया है और 30 मई 2020 को पोर्टल लॉन्च किया गया था। तो यह पुस्तिका एआई फॉर एवरीवन, ये भी ध्यान रखेंगे। और अब बढ़ते हैं विगत वर्ष के प्रश्न। 2020 में आया हुआ प्रश्न है, कार्बन नैनो ट्यूब के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दोस्तों कार्बन नैनो ट्यूब, तो कार्बन नैनो ट्यूब यह बेलनाकार अणु होते हैं जिसमें एकल परत कार्बनिक परमाणुओं जैसे ग्रेफीन की मुड़ी हुई चादरें होती हैं। तो एकल दीवार वाले नैनो ट्यूब यानी एक नैनोमीटर से कम के व्यास के साथ और बहु दीवार वाले नैनो ट्यूब यानी 100 नैनोमीटर से अधिक तक पहुंचने वाले व्यास के साथ होती है। तो यह रासायनिक रूप से sp2 बंध के साथ बंधे होते हैं, जो आणविक परस्पर क्रिया का एक अत्यंत मजबूत रूप होता है और वे अधिक उच्च शक्ति और कम वजन वाली सामग्री विकसित करते हैं जो अत्यधिक प्रवाहकीय विद्युत और थर्मल गुणों को प्राप्त करते हैं। तो दोस्तों इसके नाम से ही दिख रहा है कि कार्बन नैनो ट्यूब, तो इनके इस पर जो है कथनों पर विचार करना है। तो इनका उपयोग मानव शरीर में दवाओं और एंटीजन के वाहक के रूप में किया जाता है, यह कथन एकदम सत्य है। दूसरा, मानव शरीर के किसी घायल हिस्से के लिए उन्हें कृत्रिम रक्त कोशिकाओं में बनाया जा सकता है, यह भी सही है। उनका उपयोग जैव रासायनिक सेंसर में भी किया जाता है। निश्चित रूप से कार्बन नैनो ट्यूब जैव निम्नीय बायोडिग्रेडेबल होते हैं, ये भी एकदम सही है। अतः यह चारों कथन सही हो जाता है, तो आंसर डी होगा। अब बढ़ते हैं दोस्तों Fact of the Day.
ऑपरेशन रक्त चंदन। दोस्तों, इसके बारे में सुना होगा, कुछ दिन पहले ही आपने देखा होगा एक पुष्पा फिल्म आई थी, तो वह इसी रक्त चंदन पर ही आधारित यह फिल्म थी। तो दोस्तों, इससे संबंधित PIB में आई हुई खबर है रक्त ऑपरेशन रक्त चंदन के तहत। तो इस तरह से राजस्व खुफिया निदेशालय, जिसे डीआरआई कहा जाता है, उसने साबरमती में एक चौदह दशमलव तिरसठ मीट्रिक टन लाल चंदन बरामद किया है, जिसकी कीमत लगभग 12 करोड़ यानी 11 करोड़ 70 लाख बताई जा रही है। तो इस खेप को संयुक्त अरब अमीरात के शारजाह में निर्यात किया जाना था। दोस्तों, वन अधिकारियों द्वारा लकड़ियों की प्रारंभिक जांच से पुष्टि की गई कि लकड़ियां लाल चंदन की हैं, जिनके निर्यात को प्रतिबंधित कर दिया गया है और इन्हें अब आबकारी कानून 1962 के प्रावधानों के तहत जब्त किया गया है। तो इस तरह से यह काफी चर्चा में रहा है। इस बार प्रीलिम परीक्षा में यह प्रश्न बन भी सकता है। तो दोस्तों, ये इस तरह से यह पकड़ा गया। तो यह क्या होता है रक्त चंदन? तो रक्त चंदन एक अलग जाति का पेड़ है। इसके लकड़ी का रंग लाल होता है। इवन यह चंदन की लकड़ी जैसे उसमें महक होती है, इसमें कोई महक नहीं होती है। इसका वैज्ञानिक नाम टेरोकार्पस सैंटेनस है, जबकि चंदन को सैंटलम अल्बम के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, यह लकड़ी पानी में डूब जाती है। और दोस्तों, यह रक्त चंदन के पेड़ ज्यादातर तमिलनाडु से लगे आंध्र प्रदेश के चार जिलों चित्तूर, कडप्पा, कुरनूल और नेल्लौर में फैले शेषाचलम की पहाड़ी इलाकों में यह उगते हैं। और इस तरह से यह पेड़ वहां लगभग पाँच लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैले हुए हैं और यह एक जंगली क्षेत्र है। इस अनोखे पेड़ की औसत ऊंचाई आठ से ग्यारह मीटर तक होती है और बहुत धीरे-धीरे बढ़ने की वजह से इसकी लकड़ी का घनत्व बहुत ज़्यादा होता है। यही कारण है कि यह पानी में डूब जाती है। और दोस्तों, इसकी वैश्विक मांग बहुत है, खासकर चीन में, जापान में, इन सब देशों में इसका मांग बहुत है। तो इस तरह से आज का अंक यहीं समाप्त करते हैं। आशा करता हूं कि आज का भी यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।